हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मैं हूं Amitarya, आप देख रहे हैं मेरा टेक्निकल चैनल Youtube Dey में आप सभी लोग का स्वागत है। तो मैं इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप अपने एडसेंस में यूट्यूब में कैसे अपना bank account नंबर ऐड करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये जो पासबुक है, मैं अपने bank account को कैसे ऐड करूंगा अपने एडसेंस में, पूरा फुल इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपसे कोई गलती ना हो अगर आप अपना अकाउंट नंबर ऐड करने जाए तो, ठीक है। तो वीडियो को पूरा इन तक जरूर देखना। और आपको मैं बता दूं कि शिफ्ट कोड इसमें लगता है, हर एक बैंक का शिफ्ट कोड होता है दोस्तों, उसको आपको कैसे निकालना है अगले वीडियो में बताऊंगा अगर आप लोग comment करते हो तो, ठीक है। क्योंकि देखिए ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, पाँच छः सात मिनट का हो सकता है, क्योंकि इसमें थोड़ा हर एक चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप में आपको मैं बताने का कोशिश करूंगा ताकि आपसे कोई गलती ना हो। तो वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, अगर आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फटाफट आपको लाइव में आपको दिखाऊंगा कैसे अकाउंट को ऐड करते हैं।
और हाँ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले जरा इस वीडियो को लाइक करें और हमारी मेहनत को सफल करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि आप आने वाली वीडियोस के भी लुत्फ उठाते रहें।
हाँ जी भाई, मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल के डिस्प्ले पे और आपको लाइव में दिखाऊंगा कि कैसे अपने bank account नंबर डालना है, आईएफएससी कोड कहाँ डालना है, शिफ्ट कोड कहाँ डालना है, ए टू जेड इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। आप जैसे क्रोम ब्राउजर ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको यानी सर्च बॉक्स में लिखना है Google AdSense. Google AdSense जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पे लिखा रहेगा Google AdSense. तो Google AdSense पे आपको क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने से पहले आपको मैं बता दूं, उसी जीमेल से आपको लॉगिन करना है जिस जीमेल आईडी से आपने गूगल को मतलब अप्रूवल करवाया है, ठीक है। तो ये मेरा खुला है, तो ये मेरा दूसरा जीमेल आईडी है जो मैंने अप्रूवल कराया है। मैं दूसरे जीमेल पे अपना bank account नंबर ऐड करूंगा, तो यहाँ से मैं चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं अपना इस जो जीमेल आईडी पे मैंने जो एडसेंस अप्रूवल कराया है, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अपना bank account नंबर ऐड करूँगा। तो उससे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे आपको देख लेना है कि आपका जो डेस्कटॉप साइज है कि नहीं, आपको डेस्कटॉप साइज कर लेना है। उसके बाद आपको कौन सी स्टेप करना है, ये चीज़ आपको पूरा वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो थ्री डॉट है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको देख लेना है पेमेंट लिखा रहेगा, तो पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही पेमेंट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक दूसरा पेज ओपन होके खुल जाएगा। तो ये देख सकते हैं खुल रहा है, यहाँ पे गोल गोल घूम रहा है, यानी अभी पेज थोड़ा बड़ा रहता है, इसके वजह से थोड़ा टाइम लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा दूँ।
यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है ऐड पेमेंट मेथड, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने फिर से एक पेज ओपन होगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है ऐड ए पेमेंट मेथड और यहाँ पे सारा चीज़ दिया है कि कैसे कैसे कौन कौन चीज़ कहाँ कहाँ भरना है, ठीक है। आपको देखिए क्या करना है, पहले यहाँ पे जो फर्स्ट वाले ऑप्शन रहता है इसको आपको छोड़ देना है, ठीक है, जैसे वैसे ही रहने देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे बैंक ऑन, यहाँ पे लिखा है नेम ऑन bank account, यहाँ पे बैंक का नाम लिखना है, यहाँ पर भी बैंक का नाम लिखना है और यहाँ पे लिखना है आईएफएससी, जो आपके बैंक आईएफएससी कोड है वो डालना है और यहाँ पे लिखना है आपको शिफ्ट कोड, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे bank account नंबर डालना है और यहाँ पे फिर से दोबारा bank account नंबर डालना है। और जो दोस्तों यहाँ, यहाँ पे दो चीज़ लिखा रहता है इसको आपको कुछ नहीं करना है और उसके बाद यहाँ पे सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए इसको हम फटाफट भर के उसके बाद आगे आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे फर्स्ट वाले मैंने अपना नाम लिख दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको बैंक का नाम यहाँ पे लिखना है दूसरे वाले पे, ठीक है। तो चलिए बैंक का नाम हम लिख देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक का मैंने नाम लिख दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और दूसरे में आपको आईएफएससी कोड लिखना है, तो चलिए आईएफएससी कोड लिख के आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे तीसरे में आपको मैंने अपना आईएफएससी कोड लिख दिया है और यहाँ पे आपको मतलब चौथे में शिफ्ट कोड डालना है। मैं एक एक बारे में इसलिए आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपसे कोई गलती ना हो, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने शिफ्ट कोड भी डाल दिया। अब चलिए हम अपना अकाउंट नंबर डालते हैं दो जगह पे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, हमने अकाउंट नंबर भी दो जगह आपको फिल कर देना है, मैं भी कर दिया हूँ। अब चलिए यहाँ पे आपको सेव के ऑप्शन पे दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपका पेमेंट मेथड आपका ओके हो जाएगा। तो देखिए अभी क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेरा bank account हो गया दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से आप bank account अगर आपको एडिट करना है तो एडिट वाले पे ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको एडिट कर लेना है, ठीक है। अभी ये प्रीमियम यहाँ पे आपको दिखा रहा है, ठीक है। देख, देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट करने के लिए कह रहा है, अगर कोई गलती हुआ तो आप अपडेट भी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रीमियम दिया है, तो यहाँ पे ये सारा चीज़ हो गया है। यहाँ पे bank account नंबर मैंने ऐड कर दिया। तो इस तरीके से आप अपना bank account नंबर ऐड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल होगा। तो वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना। अगर आपको आगे और भी कोई नॉलेज चाहिए तो आप comment में बताइए, मैं उसके लिए आपको वीडियो में बना के लाता रहूँगा। तो चलिए वीडियो खत्म करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।